फ्रेंड्स, पाँच मिनट रोजाना लटकने से आपकी बॉडी में क्या असर पड़ता है और क्या फायदे आपको मिलते हैं, यही हम आज की वीडियो में जानेंगे। क्योंकि इस एक्सरसाइज को करने से आपकी रीढ़ की हड्डी को ताकत मिलती है, साथ ही आपकी पकड़ मजबूत होती है। और फ्रेंड्स, रोजाना पाँच मिनट लटकने से आपकी हाइट पर भी काफी असर पड़ सकता है। तो किन लोगों की हाइट पर असर पड़ सकता है वो आगे हम वीडियो में जानेंगे। तो आगे इस वीडियो को आप एंड तक ध्यान से देख लेना। वैसे फिटनेस रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो फ्रेंड्स, बार पर या कहीं पर भी लटकने की ये एक्सरसाइज कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है और अगर आप रोजाना सिर्फ एक मिनट भी लटकना शुरू कर देते हैं तो इसके जबरदस्त फायदे आपको मिलते हैं और आप बार पर या फिर अपने छज्जे पर या कहीं पर भी लटक सकते हैं। तो रोजाना लटकने पर सबसे पहला फायदा आपको ये होता है कि लटकना आपकी रीढ़ की हड्डी के लिए काफी अच्छा होता है, क्योंकि इससे आपकी रीढ़ की हड्डी में किसी भी बीमारी का खतरा काफी कम हो जाता है और आपकी मस्कुलर कॉर्सेट को ये एक्सरसाइज मजबूत करती है। इसके अलावा आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन सही करती है, आपके बॉडी पोस्चर में सुधार करती है और रीढ़ की हड्डी के काफी हिस्सों में जो दर्द होता है उसे भी रोजाना पांच मिनट लटकने वाली एक्सरसाइज करके आप सही कर सकते हैं। साथ में आपकी फ्लेक्सिबिलिटी भी इससे बढ़ती है और बार पर लटकने से ना सिर्फ आपको जो बीमारियां अब हैं उनमें से काफी बीमारियां सही हो जाती हैं, बल्कि आने वाली बीमारियों को भी ये रोकती है और ये उन लोगों के लिए भी काफी फायदेमंद है जो दिन भर बैठे रहने का काम करते हैं। लटकने वाली एक्सरसाइज करने से ऑस्टियोकॉन्ड्रोसिस, साइफोसिस और लॉर्डोसिस जैसी रीढ़ की हड्डी की बीमारियां खत्म होती हैं। इन बीमारियों में आपकी कमर में दर्द होता है और आपकी कमर मुड़ी हुई दिखती है, जिससे आपकी बॉडी का पोस्चर खराब दिखाई देता है। तो लटकने से आप इन बीमारियों को भी सही कर सकते हैं। लटकने वाली एक्सरसाइज करने से आपकी रीढ़ की हड्डी पर वजन कम होता है, जिससे आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द भी कम होता है और बार पर लटकने से जो दर्द आपको अब हो रहा है वो भी ठीक हो जाता है। इसके अलावा इंटरवर्टेब्रल डिस्क में भी सुधार आता है। चलिए अब जानते हैं कि बार पर लटकने में आपकी कौन-कौन सी मसल्स शामिल होती हैं। तो इसमें आप सिर्फ ग्रिप अपनी बदलकर ही चेस्ट और बैक मसल्स की एक्सरसाइज कर सकते हैं। लटक कर लेग रेज एक्सरसाइज करने से आप अपने एब्स विजिबल कर सकते हैं और लटक कर पुलअप्स करने से आप अपने आर्म्स और बैक मसल्स को ट्रेन कर सकते हैं। और जिनकी उम्र अभी कम है, लटकने से उनके मसल्स स्ट्रेच होते हैं और हाइट बढ़ने की संभावना काफी हो जाती है। और इस एक्सरसाइज से आपका मेटाबॉलिज्म लेवल भी काफी सही होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप एक निश्चित समय के लिए बार पर लटके रहते हैं और फिर भी आपको अपनी बॉडी में किसी तरह के रिजल्ट्स नहीं दिख रहे हैं तो आपकी एक्सरसाइज में कुछ समस्या हो सकती है, यानी आप एक्सरसाइज को सही तरह से नहीं कर रहे होंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको नॉर्मल हैंग एक्सरसाइज आसान लगने लगे तो आप उसमें कुछ अलग से जोड़ सकते हैं, जैसे आप हैंग बार पर लटक कर अपने पैरों को ऊपर उठा सकते हैं या फिर आप अपने हाथों की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। लटक कर पैरों को ऊपर उठाना हिप्स के जोड़ पर लचीलापन लाता है और रीढ़ की हड्डी के लिए भी फायदेमंद होता है। और लटक कर लेग रेज एक्सरसाइज का मेन पर्पज एब्स को विजिबल करना होता है, यानी जब आप हैंगिंग बार पर लटक कर अपने पैरों को नीचे से ऊपर उठाते हैं तब सबसे ज्यादा असर आपके कोर मसल्स पर पड़ता है। और जब आप पैरों को साइड में घुमाते हैं तब आपके एब्स के साइड वाले मसल्स यानी ऑब्लिक मसल्स ट्रेन होते हैं। इसके अलावा दूसरे मसल्स भी इसमें काम करते हैं, जैसे आपके lats muscles, rhomboids muscles, bicep muscles भी इसमें ट्रेन होते हैं और आप अपने घुटनों को छाती तक लाकर एब्स को भी मजबूत बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज आपने जाना है कि रोजाना सिर्फ पांच मिनट लटकने से आपको क्या क्या फायदे मिलते हैं और लटक कर अगर आप लेग रेज या फिर पुलअप्स जैसी एक्सरसाइज करते हैं तो उनके क्या फायदे आपको मिलते हैं, ये भी आपने जान लिया। ऐसी ही फिटनेस रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Bye friends, take care.